Namaskar dosto, स्वागत है सभी का MY CHANNEL MY KNOWLEDGE में और मेरा नाम है Pintu bhardwaj। तो दोस्तों आज की जो वीडियो है, वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है आप सभी के लिए। अगर आप एक EPF के मेंबर है, यानी कि अगर आपके पास एक pf का अकाउंट है, क्योंकि दोस्तों हमारे EPF मेंबर्स को एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम आ रही है जब वो अपने EPF पोर्टल में जाके अपनी डेट ऑफ एग्जिट को अपडेट कर रहे हैं, वहां पे उनको एक Error देखने को मिल रहा है। चलिए दोस्तों, तो सबसे पहले मैं आपको वो Error दिखाता हूं कि हमें कौन सा Error वहां पे देखने को मिल रहा है, उसके बाद मैं आपको उसका solution बताऊंगा। तो ये देखिए दोस्तों, मैं अब यूनिफाइड मेंबर पोर्टल पे आ चुका हूं और यहां पे मैंने एक UAN नंबर और पासवर्ड के जरिए यहां पे लॉगिन भी कर लिया है। चलिए दोस्तों, अब मैं यहां पे डेट ऑफ exit अपडेट करने की कोशिश करता हूं। तो डेट ऑफ एग्जिट को अपडेट करने के लिए मैं यहां पे जाता हूं मैनेज टैब में, जो कि आपको लेफ्ट हैंड साइड पे टॉप पे मिलेगा। उसके बाद सबसे लास्ट वाला ऑप्शन होगा मार्क एग्जिट का, मैं इस पे क्लिक कर देता हूं। तो ये देखिए दोस्तों, अब यहाँ पे मेरे सामने मार्क एग्जिट वाला जो पेज है ओपन हो चुका है। सबसे पहले मैं यहाँ पे एम्प्लॉयमेंट सेलेक्ट कर लेता हूं जिस pf अकाउंट में मुझे डेट ऑफ exit अपडेट करनी है। उसके बाद मैं यहाँ पे EPF की डेट ऑफ exit यहाँ पे सिलेक्ट कर लेता हूं और उसको रीसेलेक्ट करके कंफर्म कर लेता हूं। उसके बाद यहाँ पे सिलेक्ट रीजन में मैं यहाँ पे रीजन सेलेक्ट कर लेता हूं कि मैंने जॉब क्यों रिजाइन करी है। उसके बाद चेक बॉक्स पे चेक करके मैं अपने आधार कार्ड को वैलिडेट करने के लिए यहाँ पे परमिशन देता हूं। उसके बाद रिक्वेस्ट ओटीपी पे क्लिक कर देता हूं। फिर मुझसे कंफर्मेशन मांगा जाता है तो मैं यहां पे यस करके कंफर्म कर देता हूं। उसके बाद अगर आप देखेंगे तो यहां पे ओटीपी सेंड नहीं हुआ है, लेकिन मुझे यहां पे एक Error जरूर नजर आ रहा है जिसमें लिखा हुआ है ASA response not available URL, उसके बाद यहां पे आगे जीरो लिखा हुआ है। तो इस तरह का एक Error हमें देखने को मिल रहा है। अब बात करते हैं कि ये Error हमें क्यों आ रहा है। तो दोस्तों आप सभी को बता देना चाहता हूं कि ये Error सिर्फ एक ही कंडीशन में आता है, अगर आपके यूनिफाइड मेंबर पोर्टल के वेबसाइट में कोई अपडेशन चल रही हो या आपके आधार कार्ड की जो वेबसाइट होती है वहां पे कोई अपडेशन चल रही हो, यानी कि वेबसाइट के अपडेशन के कारण ये हमें Error देखने को मिलता है। तो अगर आप इस टाइम नोटिस कर रहे होंगे तो यूनिफाइड मेंबर पोर्टल काफी स्लो चल रहा है, यानी कि वो जल्दी से रिस्पॉन्स नहीं कर पा रहा है, जिसकी वजह से ओटीपी को सेंड करने में यहाँ पे टाइम लग रहा है, जिसकी वजह से हमें ये Error देखने को मिल रहा है। कई बार अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो इस Error की जगह आपको कोई और Error देखने को मिल सकता है, लेकिन आपका जो ओटीपी है सेंड नहीं होगा। तो दोस्तों सिर्फ एक ही यहाँ पे रीजन है कि यहाँ वेबसाइट में अपडेशन चल रही है। हो सकता है कि यूनिफाइड मेंबर पोर्टल पे अपडेशन चल रही हो या आधार की वेबसाइट पे अपडेशन चल रही हो, जिसकी वजह से ओटीपी सेंड नहीं हो पा रहा है, यानी कि रिस्पॉन्स नहीं हो पा रहा है, जिसकी वजह से ये Error देखने को मिल रहा है। तो अब बात करते हैं कि ऐसी सिचुएशन में हमें करना क्या चाहिए। तो दोस्तों आप सभी को बता देना चाहता हूं कि ऐसी सिचुएशन में आपको बहुत सारी राय दी जाएगी कि आप अपने ब्राउजर को चेंज कर लीजिए, डाटा क्लियर कर लीजिए, कई बार ट्राई करिए तो हो जाएगा। लेकिन दोस्तों आपको इतना दिमाग और इतनी मेहनत करने की जरूरत नहीं है।
आप क्या करिए, आप कुछ घंटों के लिए वेट करिए जब तक कि ये अपडेशन चल रही है। जैसे ही आपकी जो वेबसाइट है वो स्मूथली वर्क करने लग जाएगी तो आपको जो ये Error है आना बंद हो जाएगा और आप बड़े ही आसानी से अपनी डेट ऑफ एग्जिट को अपडेट कर पाएंगे। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही था। ये Error मुझे सुबह से देखने को मिल रहा था, जिसकी वजह से मुझे लगा कि आपको वीडियो बना के ये जानकारी देनी चाहिए, क्योंकि बहुत सारे ऐसे EPF मेंबर्स हैं जो मुझे कमेंट करके इंस्टाग्राम पे और मैसेज करके मुझे पूछ रहे थे कि ये Error हमें क्यों आ रहा है। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही था और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिए, अपने फ्रेंड के साथ शेयर करिए और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और ऑल नोटिफिकेशन को जरूर ऑन कर ले ताकि इसी तरह की लेटेस्ट और यूजफुल वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।